अपने hindi शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए सब्सक्राइब करें SLB Hindi tricky YouTube channel.
नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा-12 अभिव्यक्ति और माध्यम पाठ्यपुस्तक का अध्याय kese banati hai kavita। तो यह अपने महत्वपूर्ण प्रश्नों की कक्षा 4 है, यह चौथा भाग है और इसमें हम kese banati hai kavita इस अध्याय के महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। इससे पहले जितने भी भाग है, भाग 1, भाग 2 और भाग 3, वो तीनों इस YouTube चैनल पर अपलोड कर रखे हैं। वहां जाकर आप चारों भाग देख सकते हैं और hindi अनिवार्य और साहित्य में सम्मिलित अभिव्यक्ति और माध्यम जो पाठ्यपुस्तक है इसके महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ सकते हैं। ये सभी आपको SLB Hindi Tricky YouTube channel पर मिलेंगे। तो आज बात करते हैं इन महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जिसमें पहला प्रश्न इस प्रकार है। देखिए आप, पहला प्रश्न कि कविता का जन्म किस परंपरा से माना जाता है और इसका सही उत्तर है वाचिक परंपरा। ठीक है, प्रश्न नंबर 2 है, कविता का प्रथम अंग कौन सा माना जाता है? कई अंग है लेकिन उसमें प्रथम अंग माना जाता है शब्द। प्रश्न नंबर 3 है, कविता शब्दों का खेल है यानी प्ले विद द वर्ड्स, यह कथन किसका है? तो यह कथन है डब्ल्यू एच ऑडेन का। इसके बाद प्रश्न नंबर 4 है, वो है कविता की पहली शर्त मानी जाती है। कविता की पहली शर्त किसे माना जाता है? तो कविता की पहली सब शर्त है वो है शब्दों से मेलजोल। इसके बाद पांचवा प्रश्न है, hindi कवि सुमित्रा नंदन पंत ने, ध्यान दें, hindi कवि सुमित्रा नंदन पंत ने कविता के लिए किस भाषा की आवश्यकता पर बल दिया? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और वो भाषा थी चित्र भाषा। उन्होंने कहा कविता के लिए भाषा कैसी हो? चित्र भाषा। प्रश्न नंबर 6, कविता की आंतरिक लय और अनिवार्य तत्व माना जाता है। तो बिंब और छंद है वो कविता की आंतरिक लय है और ये कविता के लिए अनिवार्य तत्व है। प्रश्न नंबर 7, कविता के प्रमुख अंग या घटक कौन-कौन से हैं? कई अंग होते हैं कविता के, जैसे कविता के लिए भाषा का होना, भाषा का ज्ञान होना जरूरी है और उसमें फिर पहला अंग आता है शब्द, शैली, भाषा को कहने का तरीका, परिवेश, समय, भाव, लय, बिंब और छंद, ये कविता के प्रमुख अंग या घटक है। प्रश्न नंबर 8 है, कविता के मूल में किस तत्व की प्रधानता होती है? देखिए तो कविता के मूल में संवेदना और राग तत्व की प्रधानता होती है। प्रश्न नंबर नौ, एक अच्छी कविता की क्या विशेषता है? कौन सी कविता को हम अच्छी कह सकते हैं? तो वह कविता जो पाठक को बार बार पढ़े जाने के लिए आमंत्रित करती है। एक अच्छी कविता पाठक को बार बार पढ़े जाने के लिए आमंत्रित करती है। और प्रश्न नंबर अंतिम और दसवां है, वो इस प्रकार है कि कविता क्या है? कविता क्या है? तो कविता की यूं तो परिभाषा देना कठिन है कि कविता क्या है, फिर भी सरल शब्दों में कहें तो कविता कल्पनाओं की भावात्मक अभिव्यक्ति है। कविता कल्पनाओं की भावात्मक अभिव्यक्ति है, जिसके माध्यम से मनुष्य अपनी वाणी के द्वारा शब्द विधान करता है और आनंद की अनुभूति प्राप्त करता है। तो यह एक कविता की परिभाषा है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर आप कमेंट करें और SLB Hindi tricky YouTube channel पर जाकर सभी वीडियो है उनको देखें, लाइक करें, शेयर करें और यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना बिल्कुल नहीं भूलें। मिलेंगे किसी और नए अध्याय के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।